हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको साड़ी की पीको कैसे करते हैं वो बताऊंगी ये पीको की मशीन है और इससे आपको साड़ी पीको करके बताऊंगी कि सही तरीके से साड़ी पीको कैसे होती है तो इसके लिए सबसे पहले ये है साड़ी का पल्ला लास्ट का उसके लिए आप को आधी या पौण इंच की पट्टी पर कट लगाकर और हलके हाथ से इसकी काण निकालने के लिए आपको इस तरीगे से कप्ड़े को काटना है या फारना है हाथ से मिलाके हलके हाथ से काटके और ये देखो इसकी काण निकल रही है कार निकालने के बाद में आपको इस तरीके से मशीन के उपर साड़ी से एक दव सीधी रखके और यह देखिए अधी एसे पले को फोने की तरप से इसे दवा कर और यह जो कोर्ण है इसको मशीन के जो दोनों पेर है उसके बीच में इसे डालकर पहले हाथ से गुमाना है, आपको कि हल्के हाथ से पीको करनी है आपको कपड़ा इस तरीके से पकड़ना है, एक हाथ आपका ऐसे रहना चीए और एक हाथ ऐसे, यह देखिए, आपको फीचना नहीं है, ना तो यह कपड़ा खीचना है, ना यह खीचना है, बस आपको दोनों हाथ ऐसे लगाने हैं, और एसे पीचे करना है, यह देखिए, फ सीधी पीकवाई है, इसमें कोई भी कान नहीं है, यह ध्यान रखना है, आपको कि इसके अंदर कपड़ा ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, और नहीं कम, बिल्कुल सीधी तरीके से पीको करनी है, आपका यह हाथ बिल्कुल सीधा रहना चाहिए, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ पीको आएगी और बिल्कुल सीधी होएगी, बहुत से साड़ीों में जैसे नहीं जानते हैं, तो इसमें कान आने की बज़े से साड़ी का पल्ला बिल्कुल नंबह हो जाता है, उसकी बज़े से फिनिशिंग नहीं आती, और अगर आप इस तर कई साडियों में लेस होती है कई में नहीं होती है इसके अंदर लेस है तो आपको लेस वाली इसके को नीचे से लास्ट में इस तरीके से मोड लेना है मोडने के बाद असकर एसे पीको चली जाएगी अब इस पर आपको लोक लगाने के लिए आज इस पीछे करते हैं इस देखिए बिल्कुल सीधी पीको हुई है बहुत अच्छी पीको हुई है अक्छी बढ बाद थी अग्ट अजिआ प्नी ऊचे खीको पीजेंगि